सब के बहुत सारे लोग करते हैं कि प्रदी भाई देखो आपका बैलेस तो ज्यादा होता है आप अच्छा कासा प्रॉफिट निकाल लेते हो मार्केट से लेकिन हमारा फंड जो है वो कम अमाउंट में फिर हमारा मतलब इनिशेल कैपिटल जो हम यूज करते हैं वो कम अमाउ अराम से कर सकते हो लेकिन मिनीमम जो है वो आपको 20 डॉलर रखनेला है 20 के साथ मैं आपको पॉसिबिलीटी बताउंगा कि किस तरीके से आप प्रॉफिट करते हो जो तो आपको इस वीडियो में दो चीज़ें सीखने के लिए मिलेगी या तो पहली बातों होगे आपका जो स्मॉल अमाउंट का फंड है वो कैसे ग्रो होगा एंड सेकेंड जो बात है वो आपको कंपाउंडिंग किस तरीके से कर लेनी है वो भी आप इस वीडियो के द्वारा स करते हैं सीरीज होती है टूर्णामेंट्स होते हैं लाइव सिगनल बहुत कुछ है टेलीग्राम पर अवेलेबल तो आप सबको टेलीग्राम पर जल्दी से जल्दी जॉइन हो जाना है अगर लिंक ओपन नहीं हो रहा है तो आप प्रदिप 6104 सर्च करके मुझे आप प्लान क्या रहेगा सब कुछ में आज इस वीडियो में बताने वाला हूं तो वीडियो थोड़ा बहुत लेंदी हो सकता है लेकिन आपको पूरा वीडियो एंड तर जरूर देख लेना है तो चलो लैप्टॉप की स्क्रीन पर तो मैं आपको पहले तो सबसे पहले आपको म फालो कर लेना है और यूज कर लेना है उसके बाद आपको कुछ एक्जांपल्स भी लेके दिखाऊंगा कि किस तरीके से कंपाउनिंग कर लेनी है तो सबसे पहले बात यहाँ पर देखो ट्वेंटी डॉलर सवेलेबल है तो इसके हम दस पार्ट करेंगे मतलब सपोस चॉकलेट्स हो गए यहाँ पर ट्वेंटी चॉकलेट्स हो गए तब जाके आपके पास ट्वेंटी डॉलर्स अवेलेबल हो जाएंगे ठीक है मतलब ट्वेंटी डॉलर मतलब अपने पास दस दो डॉलर के चॉकलेट्स अवेलेबल है ठीक है चॉकलेट के द्वारा आपको करेंगे 3 step मतलब हमारे पास हो गये 20 dollar मतलब हमारे पास लगबग हो गये 10 chances हो गये 10 chances मैं आपको पहले तो बताते ता हुँ आप कितनी बार भी फेल हो सकते हो 8 बार भी हो सकते हो अगर 10 की 10 बार फेल हो गये आप 3 step compounding में तो फीर आपका वैले जो wipe out होने वाला है लेकिन इतना मतलब टाइम नहीं आता है back to back three win तो कभी भी हो जाते हैं अभी morning में आप अगर हमारे telegram पर signals follow करोगे तो भी आपका अच्छा कासा three step compounding हो जाती है दिन की तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर two dollar का पर trade रहेगा ठीक है two dollar से हमारा हो ज जाएगा 4 dollar का ठीक है two dollar से हम 4 dollar तक पहुझ गए फिर चार से हम जाएंगे 7.48 मतलब 7 dollar बकड़ दो चलो दो से चार चार से साथ ठीक है और साथ से फिर हमारा जा रहा है तेरा और तेरा का अगर विन हो जाएगा तो फिर हमारा 24 dollar जो है वो हमारा payout आ जाएगा मतलब two से four एक step हो गया फोर से फिर seven दो step हो गया और seven से फिर 13 यहाँ पर हमारा third step complete हो गया मतलब अगर आपका एक step भी यहाँ पर complete हो रहा है दस chances में से एक chance भी अगर complete हो रहा है तो भी आपका अच्छा कासा profit निकलते जाएगा और चलो यहाँ पर आपको ऐसा तो नहीं समझेगा examples के द्वारा ही मैं आपको समझा पाऊंगा बेटर तरीके से तो यहाँ पर देख लो मैं अभी 30 minutes की 30 seconds की candle prefer कर रहा हूँ and 30 seconds का ही मैं यहाँ पर trade ले रहा हूँ ठीक है तो first मेरा रहेगा 2 dollar तो 2 dollar का एक downward direction अभी आप chances देख लेना and हाँ पूरा मतलब यह देख लेना loss भी हो जाएगा तो भी accept करेंगे क्योंकि आपको example के दोरा समझाना है यह है मेरा first chance first chance क्यों के रहा हूँ मतलब यह है मेरा first step compounding का first chance मतलब अभी यह loss हो जाएगा तो मेरा 2 dollar का loss हो जाएगा यह trade तो अपना losing में चल रहा है यहाँ से लगा था मुझे breakout आएगा लेकिन breakout नहीं आया चलो examples देख लेते हैं और कहीं पर चलो यहाँ पर एक downward direction के लिए तो यहाँ पर देख लो यह जो हो गया अपना second chance है second chance में अपना first step compounding चल रहा है तो अभी देखो यह trade देखो यहाँ पर OTC market है आज तो थोड़ा बहुत तो risk रहेगा लेकिन आप सबको example समझा रहा है इसलिए यहाँ पर कुछ risk ले रहा हूँ और यह तो छोटा सा risk है जादा बड़ा risk नहीं ले रहा हूँ तो देखते हैं अभी इसका क्या result आता है अगर loss भी होगा तो भी हमारा second chance जो है वो fail हो जाएगा मतलब आपको समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूँ यहाँ पर देखो यह trade हमारा win हो चुका है अभी देखो अभी 3.74 का मुझे return आया था तो यहाँ पर मैं $4 कर लेता हूँ चलो यहाँ पर मेरा जो है वो $4 का second trade होने वाला है ठीक है चलो example देख लेते हैं पहले तो यहाँ से market moment पता नहीं चल रही है proper देख लेते कही पर example मिल जाएगा और यहाँ पर एक downward के लिए trade place कर देता हूँ तो यहाँ पर देख लो आप अभी यहाँ पर अपना second step compounding का second chance है मतलब second chance का हमारा second step चल रहा है यहाँ पर first chance का हमारा यह $2 तो loss हो गए ठीक है यह हमने accept कर लिया यह जो है हमारा $2 का win हो गया फिर इसका compounding यहाँ पर आया फिर इसका compounding अभी यहाँ पर जा रहा है तो अभी देखते हैं अभी 8 seconds और बाकी है यह भी trade हमारा win होई जाएगा 100% sure shot के साथ 2,1, ओके चलो यहाँ पर यह trade भी हमारा win हो चुका है ठीक है चलो अभी देख लो आप $20 balance का हमारा $4 profit हो चुका है मतलब आप समझ सकते हो यहाँ पर देख लो आपको leaderboard भी दिखा देता हूँ में यहाँ पर देख लो $4.87 हमारा profit हो चुका है मतलब अगर आप इसको convert करोगे $20 मतलब around $1,700 to $1,800 हो रहा है और $4 का profit मतलब अपना लगब $350-$400 को अभी देखो चलो सब जाने दो यहाँ पर $7 का एक और trade place करता हूँ यहाँ पर थोड़ा risk की रह सकता है लेकिन चलो यहाँ पर में लेता हूँ पर एक 30 seconds के लिए मैंने downward direction के लिए $7 का trade place किया है $7 का trade क्यो place किया है गाईस यहाँ पर आप देख लो मेरा first step यह हुआ था then 4 से मैं 7.56 पर आया था और 7.56 का मैंने यहाँ पर $7 ही place किया है क्योंकि हमने एक थोड़ा यहाँ पर extra margin लिया था $0.5 का ठीक है तो चलो अभी 7 seconds और बाकी है देखते हैं यहाँ पर क्या result आता है 3, 2, 1 and again देख लो आपके सामने किस तरीके से profit हो रहा है क्या हो रहा है यह आप सब देख सकते हो और यहाँ पर देख लो अभी अभी जो balance देख लो आप कितना था अपना initial amount था $20 $20 से क्या हुआ हमारा 1 step fail हो गया चलो 1 step यहाँ पर fail हो गया यहाँ पर यह $7 का भी loss हो जाता तो भी मेरा actually $4 का ही loss होने वाला था क्यूंकि मेरा first $2 और इसका ही compounding चल रहा था आगे जाके मतलब आप यहाँ पर समझ सकते हो कि यहाँ पर आपको इतना profit मिला यहाँ से फिर इतना यहाँ से फिर इतना इस last amount का जो profit था वो मेरा तो यह 2 amount का profit ही मैंने लगाया था तो आपको मतलब risk आपके capital का बहुत कम हो जाएगा और हाँ जो profit margin आपको मिलने वाला है अभी देखो यहाँ पर $10 जो है वो मेरा profit हो चुका है अभी आपको मैं एक मिनिट दिखा देता हूँ यहाँ पर पहले तो एक मिनिट INR कर लेता हूँ में ठीके अभी देख लो यहाँ पर यहाँ पर देख लो आप 2515 ठीके और $30 का ही USDT conversion हो रहा है वही अगर मैं $20 का करता तो यहाँ पर $20 का मेरा लगबग हो जाता 1700 या 1800 रुपीज कुछ हो जाते तो मतलब लगबग 700 तो 800 रुपीज में ने अभी के अभी earn कर लिए वो भी कितने simple way में मतलब आप देख सकते हो यहाँ पर देखो यह plan जो है वो best plan में आपको बता है आप क्या करो कि 2 step compounding मारने का try करो 2 से 4 करो 4 से 7 करो बस that's it देकिन अगर आपका मतलब mind थोड़ा अच्छा है या फिर trading knowledge आपका थोड़ा बहुत अच्छा है तो आप क्या करना कि $7 से $13 तक जाना और आपका 3 step compounding का यहाँ पर आपका target रख लेना तो यह तो हुआ मेरा best plan जो कि मतलब अगर छोटा amount होता है तो easily grow होता है अभी देखो $20 से $10 मैंने growth कर लिया मतलब लगबग 50% ROI है जो मैंने generate किया अभी मतलब capital का 50% अगर यही sum जो 20,000 होता तो 10,000 मेरा profit हो जाता मतलब आप देख सकते हो और समझ भी सकते हो कि कितने अच्छी way में हम profit कर सकते हैं छोटे amount के साथ यही आपको बताने वाला था और इतना अच्छा वीडियो आपको नहीं मिलेगा तो इसलिए बोल रहा हूँ टेलिग्राम चैनल पर जल्दी से जल्दी जॉइन हो जाना यूटूब चैनल को जरूर सस्क्राइब कर देना है और एक बात बताता हूँ इंस्टाग्राम पर हम सीरीज कर रहे है उसमें भी आप फॉलो कर सकते हो यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम आइडिया आ रहा होगा वीडियो जादा लेंदी नहीं करते हैं वीडियो आपको किस तरीके से लगा अगर आप में इसको इसमें आपको अगर कोई भी इंक्वाइरी हो या फिर कोई भी आपको दिक्कत परेशानी आ रही हो तो आप बेज़िज़क मुझे टेलिगराम पर मैसेज कर सकते हो मुझे टेलीग्राम पर मैसेज कर देना मैं आपके मैसेज का रिपलाई दे दूँगा आपका कोई भी प्रॉब्लेम होगा मैं टेलीग्राम पर सॉल्ट कर दूँगा प्रदिप 6104 मेरा यूजर आईडी है एंड हाँ डिस्क्रिप्चन में टेलीग्राम चैनल का भी लिंक प्रोवाइड हो चुका है तो आप वहाँ से भी जॉइन हो सकते हो तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए यूटुब चैनल को सस्क्राइब कर ले टेलीग्राम पर जरूर से जरूर जाइन हो जाना है बाइबाइबाइब